दोस्तों, आपका स्वागत है Panchkund ki Chattriya Mandore. आप लोगों ने राजस्थान का जोध Jodhpur में स्थित मेहरानगढ़ किला तो देखा ही होगा, मंडोर भी देखा होगा, लेकिन मंडोर से डेढ़ किलोमीटर दूर यह शानदार स्मारक नहीं देखा होगा। कभी भी मंडोर आए तो स्थापत्य शैली का शानदार उदाहरण यह मंडोर के राजाओं का देवल Panchkund ki Chattriya अवश्य देखें। यहाँ की बिना छत वाली ये छतरी सबसे शानदार है। यह स्थान फोटोग्राफी के लिए सबसे बेहतरीन है। मंडोर के राजाओं के यहाँ पे देवल हैं, जिसमें से राव चूड़ा, राव रणमल और राव गंगा मुख्य हैं। मंडोर को मांडव ऋषि का आश्रम होने के कारण मंडोर कहा गया है। कुछ लोग कहते हैं कि मंदोदरी का मायका था। मंदोदरी यानी रावण की पत्नी। कहते हैं कि रावण और मंदोदरी का विवाह मंडोर में हुआ था, इसलिए इसको मंडोर बोला जाता है। खैर, आप आप जो सामने जो छतरी देख रहे हैं, इस छतरी का छत देखिए कितनी शानदार। इसमें इस छतरी के अंदर आपको नीचे संगमरमर की एक स्मारक है, बाकी छतरी सब लाल पत्थर से बनी हुई है। और क्योंकि पुरानी हो चुकी हैं तो छतरियां टूटने फूटने भी लगी है। कुल मिला के यहाँ 46 छतरी है और यहाँ पहुँचना बहुत आसान है। अपनी गाड़ी से भी यहाँ आ सकते हैं, मंडोर से पैदल भी आ सकते हैं। तो कैसी लगी ये छतरियाँ अवश्य बताएं दोस्तों, और अगले वीडियो के लिए तैयार रहे। धन्यवाद।